जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नव वर्ष 2020 के दो दिन 3 जनवरी और 4 जनवरी के तुला राशिफल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए जनवरी माह के ये दो दिन कैसे रहने वाले हैं, इन दो दिनों में क्या खास योग बन रहे हैं, किन चीज़ों में आपको लाभ मिलने वाला है, किन चीज़ों में आपको सावधानी बरतनी चाहिए, आपका व्यापार कैसा रहेगा, शिक्षा कैसी रहेगी, आपके पारिवारिक जीवन कैसा होगा, करियर के बारे में, स्वास्थ्य के बारे में, सभी के बारे में हम आपकी पूरी दिनचर्या के बारे में बात करने वाले हैं। तो आपसे निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक नहीं किया है, और पास ही बने घंटी के बटन को दबा दें, इससे हमारी सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। तो चलिए जान लेते हैं कि इन दो दिनों में क्या तिथि है, नक्षत्र क्या है, योग क्या बन रहे हैं। तीन जनवरी का दिन शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि है, उत्तर भाद्रपद नक्षत्र रहेगा और परिणाम का योग बन रहा है। ये शुक्रवार का दिन है। सूर्य इस दिन धनु राशि में है, पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में, और चंद्रमा जो है वो मीन राशि में है। यहाँ इस दिन गजकेसरी योग का निर्माण हो रहा है, जो कि चंद्र और गुरु की युति के कारण हो रहा है, जो कि बहुत ही शुभ माना जाता है। चार जनवरी का दिन शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि है, रेवती नक्षत्र रहेगा और शिव नाम का योग बन रहा है। ये शनिवार का दिन है। इस दिन सुबह दस बजकर सात मिनट तक चंद्रमा मीन राशि में रहेंगे, उसके बाद राशि परिवर्तित करके मेष राशि में चले जाएंगे। सूर्य धनु राशि पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में ही चल रहे हैं। तो ये थी ग्रहों की स्थिति की बात, और इसी के आधार पर हम जानेंगे कि ये जो दो दिन है ये आपके लिए किस तरह से खास रहने वाले हैं। तो दोस्तों, इन दो दिनों की यदि हम बात कर रहे हैं तो तीन जनवरी से और चार जनवरी की सुबह तक गजकेसरी योग है, और ये जो योग है ये बहुत ही शुभ योग माना जाता है। इस योग में जो कार्य किया जाता है उसमें आपको बहुत अधिक सफलता मिलती है। गज यानी गज जितनी ताकत रखने वाला योग। तो इस समय आपकी ज़िंदगी में शायद कोई नया मोड़ आ सकता है। आप इस समय किसी ऐसे व्यक्ति से मिल सकते हैं जो आपको अच्छे से गाइड करेगा। आपके अगर कोई प्रॉब्लम है, आप किसी कार्य से जुड़े हुए हैं, कोई बिजनेस की कोई प्रॉब्लम चल रही है, तो इस समय आपको वो व्यक्ति ऐसी समझ दे सकता है, ऐसी शिक्षा दे सकता है जिसकी शायद आपको ज़रूरत भी थी। तो उसकी बातों को ध्यान से सुनना है और वो आपके लिए लाभदायक ही सिद्ध होगी। और ये अगर आपको ये जो जानकारी है ये पसंद आती है तो उस पर अमल करने की भी तैयारी आप रखें। इस समय आपका मन होगा कि आप बाहर निकलें, घर से बाहर निकलें और लोगों से जाकर मिलें।
तो ये बहुत अच्छी चीज़ है, आप घर से बाहर निकलें और दूसरे लोगों से जाकर मिलें। कोई व्यक्ति क्या कार्य करता है ये पता करें। अगर आप कुछ नहीं करते हैं, अगर करते हैं तब भी उसको बढ़ाने के बारे में सोचें। आपकी ज़िंदगी में जो तनाव था वो आपका ख़त्म होगा। दोस्तों के साथ आप बाहर घूमने जाने की प्लानिंग कर सकते हैं और किसी समारोह में जाने का मौका भी आपको इस समय मिल सकता है। तो वहाँ जाकर आपको अच्छा लगेगा, क्योंकि वहाँ जाकर आपको कुछ ऐसे लोगों से मिलने का मौका भी मिल सकता है जिन लोगों से मिलकर शायद आपको अच्छा लगे। तो बाहर निकलें, घर से बाहर निकलें और अपनी जो जीवन है उसका आनंद आप उठाएं। ये जो समय है ये भौतिक सुख सुविधाओं का समय होगा आपके लिए। आपके पास हर सुख सुविधा होगी और इनका आप बखूबी लुत्फ भी उठाएंगे। इस समय आपके मान सम्मान में भी बढ़ोतरी हो, होती हुई दिखाई दे रही है और आप किसी सामाजिक कार्य से भी जुड़ सकते हैं, जिस सामाजिक कार्य में जुड़ने से आपको मान सम्मान की प्राप्ति भी होगी। इस समय जो विदेश से अपना व्यापार करते हैं, विदेश जाने का अवसर आपको मिल सकता है। कोई छोटी मोटी यात्रा का योग भी आपके लिए बना हुआ है और इससे जीवन में फ़ायदा भी होगा। तो तैयारी में लग जाएं। अपना अगर विदेश जाने के लिए अप्लाई करना है तो इन दो दिनों में आप ज़रूर करें, आपको वहाँ जाने का ज़रूर मौका मिलेगा और इसके भविष्य में आपको अच्छे परिणाम भी देखने को मिलेंगे। आपका जो काम है वो अच्छा चलता रहेगा। आपके जो रूटीन वर्क है वो बहुत अच्छा रहेगा। जैसे एक रूटीन वर्क अच्छा होना चाहिए, आपका काम अच्छा चलना चाहिए, उसी तरह से बेहद खुशनुमा दिन रहेगा। अगर आप अपने काम में और अधिक सफलता चाहते हैं तो आपको कुछ विज्ञापन का, एड्स का सहारा लेना चाहिए अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए। इसकी मदद से आपके लिए कई सारे अवसर खुल जाते हैं, कई अवसरों, कई दरवाजे आपके लिए खुल जाते हैं और करियर में वृद्धि होती है। तो आप ऐसी चीज़ों पर ज़रूर ध्यान दें। अपनी जो चीज़ है, जो आप कार्य करते हैं, उसे लोगों तक आप लोगों तक आपको पहुंचाना है, तो इसके लिए विज्ञापन का सहारा आप ज़रूर लें और योजना ध्यान से बनाएं। इस समय आप देखेंगे कि अगर आप ऐसा करते हैं तो उससे आपको फ़ायदा होता हुआ ज़रूर दिखाई देगा और जल्दी ही उसके रिजल्ट भी नज़र आने लगेंगे। तो कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिनसे आप अपने व्यापार को लोगों तक पहुंचा सकते हैं, आप और अपना अच्छा प्रॉफिट कर सकते हैं। इस समय साझेदारी में काम करने का योग भी बना हुआ है। आपकी साझेदारी का काम भी कर सकते हैं और ये आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। जो लोग घर बैठकर काम करते हैं उनके लिए भी बड़ा अच्छा ये समय है। आपको अच्छे ऑर्डर मिल सकते हैं, आप अच्छे प्रोजेक्ट पर काम कर सकते हैं। तो यदि आपने सही काम चुना तो ये आपके लिए एक बड़ा प्रॉफिट दे सकता है इन दो दिनों में।
इस समय आपको अपने व्यापार में आश्चर्यजनक रूप से तरक्की होती हुई दिखाई देगी, जो आपने सोची भी नहीं होगी। ये अच्छी तरह से समझ बूझ लें और अपने व्यवसाय की तरफ ध्यान रखें कि जो आपकी तरक्की हो रही है वो आगे भी ऐसे ही चलती रहे। तो ये सही समय है आगे बढ़ने का और अच्छा समय है विदेशी कॉन्टैक्ट बनाने का। विदेशी बाज़ार से आपको अच्छे कॉन्टैक्ट मिल सकते हैं, पार्टीज़ में आप जा सकते हैं। इस समय अंतर्राष्ट्रीय लेन देन या अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार से जुड़े जो लोग हैं, बिजनेसमैन हैं, उनके लिए बहुत अच्छा समय है, लाभकारी दिन है। तो इस मौके का फ़ायदा उठाएँ। जहाँ तक संभव हो अपने व्यापार को आपको आगे बढ़ाते रहना है। अपने व्यापार को जितना आगे बढ़ाएंगे आप देखेंगे जीवन में उतनी ही आपको तरक्की करते जानी है। तो ये समय बहुत अच्छा है। पारिवारिक जीवन के लिए भी बहुत ही बेहतरीन समय है। कार्य क्षेत्र में उन्नतिपूर्ण समय रहने वाला है दोनों ही दिन। यहाँ थोड़ी सी सावधानी रखनी होगी, वाणी पर नियंत्रण रखना होगा। वाणी में कटुता आ सकती है, तो जब भी आप किसी इम्पोर्टेंट काम को कर रहे हैं तो सिर्फ उतने ही शब्दों का प्रयोग करें जितने से काम चलेगा, क्योंकि इस समय वाणी में कटुता की वजह से कुछ ऐसे शब्द आप बोल सकते हैं जिससे आप अपने काम को बिगाड़ दें। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना होगा। दोस्तों के साथ अच्छा समय व्यतीत होगा, मौज मस्ती में बीतेगा। और प्रेम जीवन की बात करें, पारिवारिक जीवन, प्रेम संबंध और विवाह संबंध, इनकी हम यदि बात करें तो ये दो दिन बेहद अच्छे रहने वाले हैं, जोश से भरे रहने वाले हैं। आप एक दूसरे के ज़्यादा करीब आ सकते हैं, आपका संबंध ज़्यादा गंभीर हो सकता है। ये जो आपके खुशी के लम्हे हैं ये प्रेम में आपके ऐसे बीतेंगे कि पता ही नहीं चलेगा, जो आपके हित में होगा। तो किसी भी हालत में इन दो दिनों को अच्छे से आपको जीना है। प्रेम संबंध बहुत अच्छा रहेगा। अगर कोई बेचैनी आपको होती है, कोई परेशानी आपको होती है, तो एक दूसरे से बातें शेयर ज़रूर करें आप, ताकि आप एक दूसरे की हालत को भी समझ सकें और अपने प्यार को पा भी सकें। तो इस चीज़ पर ध्यान देना है, अपनी बातों को एक दूसरे से शेयर समय समय पर करते रहना है, जो आपके लिए फ़ायदेमंद होगा, आपके लिए हितकर होगा। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखकर आपको कार्य करना है। इस समय आप आपको अपनी मेहनत का फल तो मिलेगा ही और आपको अपने बच्चों से अपने काम में सपोर्ट मिलने वाला है। जो लोग संगीत से जुड़े हुए हैं उनको किसी अच्छे अच्छे प्लेटफॉर्म पर जाने का अवसर मिल सकता है। और अगर ऐसी किसी प्लेटफॉर्म पर आप जाते हैं तो फुल कॉन्फिडेंस से आप जाएंगे और वहाँ आप देखें तो धमाल मचा सकते हैं। तो कोई भी मौका हाथ से गंवाना नहीं है। बहुत अच्छा ये समय है। और बदलते मौसम में थोड़ा सा अपने ऊपर ध्यान भी देकर चलें आप। आप अपने खान पीन खाने पीने का बदलाव ज़रूर इस समय करें और ये जो बदलाव होगा ये आपके लिए बदलाव अच्छा रहेगा और इससे आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। इस समय जो है आपकी आर्थिक स्थिति भी अच्छी रहेगी, आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी, लेकिन थोड़ी सी सावधानी सेहत में भी यहाँ आपको बरतनी होगी। अगर आप वाहन चलाते हैं तो वाहन चलाते समय थोड़ी सावधानी आपको ज़रूर रखनी होगी। इसके अलावा आग के कार्य करते हैं वहाँ से दूर रहें, यानी आग से दूर रहना है। इलेक्ट्रॉनिक उपकरण से आपको दूर रहना है। इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों का अगर आप यूज़ करते हैं तो उनको आपको सावधानी पूर्वक चलाना है। अगर सावधानी आप रख लेंगे तो इन दो दिनों को आप बड़े ही अच्छे से एंजॉय कर पाएंगे। तो याद रखें, आग से दूर रहें, वाहन सावधानी पूर्वक चलाएं, यातायात के नियमों का पालन करें और इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों का बहुत ही सावधानी से आपको प्रयोग करना है, क्योंकि यहाँ थोड़ी सी आपके लिए चुनौतीपूर्ण दिन रह सकते हैं। तो चिंता ना करें, बस सावधानी करें, चिंता ना करें, बाकी इस समय आपके लिए अनुकूल रहने वाला है। तो दोस्तों, ये हमने बात की 3 जनवरी और 4 जनवरी के तुला राशिफल के बारे में। अगली वीडियो में मिलेंगे अगले दो दिन के राशिफल के साथ। तब तक हमारी इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।